हालोगाई आपके अपने चर्फेल की चर्फेली सर्फेल्स महरास्टा लुटेड़ आज की बात करें पर्सों की बातार यह अपार सब्सक्राइब तो कंडिशन कैसी है पूरा पूरा डिस्कुर्शन करेंगे चैनल को सब्सक्राइब करना मत बुलें तो आज के हाई की बात करें तो 13 रुपे इसका आज आज का रही है तो इसका आज का लो भी यहीं है अगर 92 की बात करें तो चोन रुपे 10 पैसे इसका पाउन भी खाई है तो गाइस काफी chances हैं कि ये एक नया पाउन भी खाई set करें अगर बात करें Monday की of course रकल जो की market की market holiday है तो गाइस काफी chances हैं next week की एक नया पाउन भी खाई set करें and overall high भी set करें क्योंकि इसका maximum की बात करें तो maximum इसका करेकरे 60 उपेका है अगर बात करें इसके analysis की तो यहाँ पर जो NSE पे volume trade हुआ है साड़े पंदरा लाग quantity volume trade हुआ है अगर बात करें BSE पे तो BSE पर भी 2,10,000 quantity volume trade हुआ है अगर बात करें इसके sort की तो यहाँ पर 7 strength है 5 weakness है, 3 opportunities है, 1 threat नजरा रहा है अगर बात करें इसके आज की या फिर last 5-6 दिन की बात करें तो लगातार upper circuit पे low को रहा है BSE में of course जो की थोड़ा-थोड़ा fluctuation इसमें देखने को मिला था not today, of course जो की एक-दो दिन पहले भी इसमें जो की fluctuation देखने को मिला था and sentiment की बात करें तो sentiment आपी 67% पाए, 33% चल and 0% hold करने का sentiment इसमें नजरा रहा है and अगर बात करें इसके quarterly result की तो result आप देख सेबते हैं even जो यहाँ पर जो revenue है उसको maintain किया गया है more than 200 crore revenue को maintain किया गया है तो guys of course काफी पैतरीन condition है net profit की बात करें तो इसने loss जो की year on year काफी कम किया है करीब दिन गुना loss कम किया है and अगर बात करें earning per share की तो earning per share में भी करीब करीब सेम situation है जो की net profit की है and इसके लाब अगर बात करें share holding की तो यहाँ पर 44.36% holding बिल्कुल परकरार है एक साल से उसमें कोई changes जो की नजर नहीं आ रहा है pledge की बात करें pledge बिल्कुल zero है and अगर बात करें public की तो public holding 25.85% यहाँ पर बनी हुई है अगर बात करें FII and others की बात करें तो 0.01% के साथ holding को बनाए हुए and इसके लाब बात करें FII की तो holding यहाँ पर जो की 0.01% के साथ है and अगर बात करें इसकी news की तो market में काफी शारी news flash हो दी है सबसे पहले हम बात करें super app of course काफी बड़ा मुद्दा है हर किसी की निगा इस पे है कि super app कब आएगी तो guys of course एक वीडियो की तो मैंने आपको बताया था कि super app जो की काफी chances है next year early next year जो की super app launch की जाए already जो की market में नहीं आई है but जो Tata Group के employee है उनको super app दे दी गई है वो इसका benefit अभी ले रहे है and guys ये checking के लिए of course जो की employee को जा चुकी है Tata Group के and काफी पहतरीन काम कर रही है तो it means की Tata Group के employee को जा चुकी है तो कुछ time के बाद ये जो की publicly भी even यहाँ पर जो की circulate होगी की हर कोई इसमें जो की काफी पहतरीन जो की इसके cash pack का और हर किसी का जो की उठा सकता है and काफी chances है इसमें जो की early next year ये launch हो officially and अगर बात ने इसके अलावा जो की इसमें of course जो की technical support है वो Tata Tele Business Services ही इसको provide करेगा जो की नए अवतार के साथ आ चुका है जो की incorporate किया जा चुका है Tata Tele Business Services की बात करें तो of course जो की Tata Tele Business Services already smart flow निकाल चुका है जो की cloud-based app है एक video की तो मैंने आपको बताया था and apart from that अगर बात करें जो की एक नए अतार के साथ आ चुका है SME सेक्टर को पूरा जो की Tata Group के जो SME सेक्टर को है वो पूरा Tata Tele Business Services ही उसको cater करेंगा and apart from that अगर बात करें Zoom के साथ partnership it means की Zoom इतना जबरदस्ट app है maximum इसको यूज कर रहे है चाहे organization में हो schools काफी जगह पर जो की Zoom जो की अब भी यूज किया जा रहा है and एक bundle of जो की service के साथ जो की Zoom app है जो की of course एक partnership हुई है तो Tata Tele जो की Zoom के साथ partnership की है तो एक bundle of service हर किसी को जो organization को provide की जा रही है and अगर बात करें इसके अलावा Tata Tele की है तो काफी सारी news जो के market में flash हो रही है तो guys ये news है जो की Tata Tele Business Services launches EZ Cloud Connect for businesses of course काफी पहतरी news दी जो 28 September को आई थी इसके लावा एक ओर news पी आई थी एक वीडियो के थिरू मैंने आपको बताया था and apart from that अगर बात करें जो की complain की बात करें तो zero complain अभी जो की shareholding जो की quarter end September 2021 तक जो की complain है वो zero है कोई complain यहाँ पर मौजूद नहीं है and ये notification 7 October को आया था and अगर मात करें अभी end present तो guys मैं हर बार बोलता हूँ कि हर dip में इसको ले of course एक जबरदस और पहतरी profit आपको मिल सकता है जब इसकी value करें करें 7 रुपे हुआ करती थी तब से मैं बोल रहा हूँ guys इसको ले लीजिए इक attack कर लीजिए एक पहतरी profit आपको मिल सकता है near future या फिर लंबे time के लिए and guys अभी भी मैं ये बोलता हूँ कि इसको hold करके रखे काफी chances है कि ये आज़ पास आपको दिखेगा near future क्योंकि काफी पहतरीन condition है अगर बात करें relief package की, telecom relief package की of course उसका भी even यहाँ पर benefit मिलने वाला है टाड़ टाड़ी business services को तो काफी पैतरीन situation है काफी chances है price की उपर जाने के क्योंकि condition काफी काफी पैतरीन है, तो guys hold करके रखें और एक अच्छागा सा profit आप ले सकते हैं so thanks a lot for watching the video so please take care, please like, comment, share and subscribe thank you, take care